पुर्तगाल में IMMIGRATION की कौन सी इस टाइम डेट चल रही है, किन किन लोगों को ईमेल रिसीव हो गई हैं और किन लोगों के लिए जो अपॉइंटमेंट्स हैं वो ओपन हो चुकी हैं। SEF के ऑफिशियल पेज के ऊपर ये अनाउंसमेंट हो चुकी है अपॉइंटमेंट्स ओपन होने की। मेरा नाम है Shahbaz Cheema, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Shahbaz Cheema vlogs. Welcome to my YouTube channel. अच्छा जी, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है। अभी क्विक सी एक अपडेट आई है मुझे कि 25 सितंबर की जो ईमेल्स हैं वो लोगों को रिसीव होना शुरू हो गई हैं। 25 सितंबर 2020 वाले जो लोग हैं उनको काफ़ी लोगों को ईमेल्स रिसीव हो गई हैं। वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, लाजमी पूरी देखिएगा। वीडियो कंटिन्यू करने से पहले जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप सबसे रिक्वेस्ट है भाई का चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोगों की सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है। अगर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए या फाइल लॉक से रिलेटेड हेल्प चाहिए तो आप मुझे instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है उसका। अगर वहाँ पे आपको जवाब थोड़ा लेट आ रहा है तो सेकंड ऑप्शन में आपके पास ट्विटर अकाउंट है, वहाँ मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैसेज कर सकते हैं। फिर एक दूसरा चैनल है भाई का, Family channel है लाइव विद शहबाज, स्क्रीन पे नेम भी आ रहा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मौजूद है, वहाँ भी सब्सक्राइब कर दीजिए। आप लोगों की सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है। अभी रात के बज रहे हैं तीन, भाई मैं अभी जाग रहा था तो तीन चार लोगों के मुझे मैसेज आए, जान पहचान वाले थे जिनके पेपर 25 सितंबर 2020 में लॉक हुए थे, उनको ईमेल्स ऑलरेडी आ गई हुई थी। तो अभी उन्होंने मुझे बताया मैसेज करके व्हाट्सअप के ऊपर कि भाई हमारा जो अपॉइंटमेंट उठाने वाला जो पोर्टल है, यानी कि वो कैलेंडर हमें शो होना शुरू हो गया, तो हमने डेट्स उठा ली हैं। तो जी आप जो लोग यहाँ पुर्तगाल में रह रहे हैं, ये वीडियो उनके लिए है। अगर आपने आपके जो पेपर हैं 25 सितंबर 2020 के अंदर लॉक हुए हैं तो अपना ईमेल जो SEF की आईडीज़ है वो लॉगिन करके एक दफ़ा ज़रूर देखें, शायद आपका भी कैलेंडर ओपन हो गया हो तो जल्दी जल्दी से अपनी डेट्स जो हैं अपॉइंटमेंट्स वो उठा लें। कैलेंडर आपको शो हो जाएगा, वहाँ पे SEF के जो ये सिटीज़ हैं उनके नाम भी आ रहे होंगे, वहाँ से आप उस SEF भी चूज़ कर सकते हैं। फिर जो उस SEF के अंदर जो डेट्स अवेलेबल होती हैं वो भी कैलेंडर शो हो जाता है, वहाँ से आप डेट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आपके पास 10 दिन का टाइम होगा। Let's suppose आप अभी अगर लॉगिन करें, अभी आपको अभी रिसीव हुई है मेल, तो आपको 6 महीने बाद की डेट मिली है, तो आप पर 10 दिन का टाइम होगा, उसको आप कैंसिल करके 10 दिन के अंदर अंदर अगर कोई नज़दीक की डेट मिली है तो आप वो भी उठा सकते हैं। लेकिन पहले वाली आपको कैंसिल करनी पड़ेगी और उस कैंसिल करने के बाद फिर आप जो नेक्स्ट डेट है जो आपको नज़दीक वाले दिनों की मिल रही होगी तो आप वो उठा सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा सिर्फ 10 दिन के अंदर होगा, ये ना हो कि 10 दिन के बाद आप कैंसिल करके बैठ जाएं कि हम जो है ना उठाएं, 10 दिन के बाद आप कैंसिल कर दी तो आप दोबारा उठा नहीं सकते, सिर्फ 10 दिन का टाइम है आपके पास। तो कई भाई हैं उनके जो मैसेजेस आ रहे थे कि उनकी जो ईमेल्स हैं वो भूल चुके हैं, पासवर्ड एजेंट्स के पास हैं, या SEF की जो आईडी है उसका पासवर्ड भूल गया, रिकवर नहीं हो रही, तो भाई घबराने वाली बात कोई नहीं। या कोई बंदा कोई एजेंट आपको ब्लैकमेल कर रहा है कि आपके आईडी पासवर्ड चेंज कर दिया और आपको मांग रहा 100 यूरो दे दो, 200 यूरो दे दो, वही देने की ज़रूरत नहीं है। आप किनाई में जा सकते हैं, सनाई भी बोलते हैं कई लोग, किनाई भी बोलते हैं उसको। ये इमिग्रेंट्स एक इदारा है जो इमिग्रेंट्स की हेल्प में करता है, फ्री ऑफ कॉस्ट करता है। समटाइम होता है इनके ऑफिस में रश होता है तो सुबह अर्ली मॉर्निंग चले जाएँ, लाइन में लग जाएँ, जाके इनको जाके बताएँ कि ये मेरी आईडी थी तो ये जो है ना उन्होंने मेरी उसका पासवर्ड चेंज कर दिया या जो भी है वॉट एवर, आपका जो एम आई नंबर होता है, आप उनको बताएंगे तो उससे आपकी वो आईडी या आपका जीमेल अकाउंट अपडेट करके आपको आईडी पासवर्ड दे देंगे। वो घबराने वाली बात नहीं है, वो आपको मिल जाएगा। जी ये थी आज की छोटी सी अपडेट के जो अपॉइंटमेंट्स हैं 25 सितंबर वालों की वो ओपन हो चुकी हैं, जल्दी जल्दी से अपनी अपॉइंटमेंट लें। बाकी SEF के जो पेजेस हैं उसके ऊपर जो न्यूज़ हैं उससे भी एनालिसिस अगर आप करें तो फील हो रहा है कि ये लोग थोड़ी स्पीड मारेंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये लोग जलील हो चुके हैं। जैसे इमिग्रेंट्स ने यहाँ पे स्ट्राइक्स भी करना शुरू कर दिए पुर्तगाल के अंदर, क्योंकि प्रोसेस दो साल का बहुत लंबा प्रोसेस हो गया, लोग तो भाई यहाँ से भाग जाएंगे। तो बड़ी उम्मीद है कि ये प्रोसेस को भी तेज़ करेंगे। कुछ रीज़न्स हैं जिसकी वजह से ये प्रोसेस स्लो हुआ हुआ है। जी मुझे दें इजाज़त, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जी अल्लाह हाफिज़।